असलाम उलेकुर रहमतुलाहिव बरकातुरू जैसे कि हम लोग जान रहे कि अभी हज का याम चालू हो चुका है और हज का जो प्लाइट है वो इंशालला जमशित्पूर राची से 25 से सुरू हो जाएगा और इसके बाद जद्द के लिए आपको कलकत्ता से सुरू होगा में भी एक तारीक के बाद और अभी इसके लिए हज के लिए सबसे बड़ी चीज़ है कि एक बहुत बड़ा फर्ज है ये और उसको सही तरीके से अदाइगी के लिए हज में क्या सुननत है क्या वाजबात है क्या नफिल है ये जानने के लिए ट्रेनिंग करना बहुत जरूरी है और इसके लिए ट्रेनिंग का तबैटिफ्ट प्रोग्राम जो आज हमारा हो रहा है जो सुबा में साड़े आठ बजे से साड़े चार बजे तक होगा और यह मस्तुरात के लिए भी है और इम्शायला इसमें हमारे मर्द हजरात के लिए भी है और यह ट्रेनिंग के अंजाम के लिए खास करके यहां के जो इमाम साहब है है अमिरूल हसन सहाभ है मुभ्तिसगीर सहाभ है मुद्रितला साहभ है आपके मुधिनिसाथ सहाभ है सूजिट मिलकर और बीकी सुनात यंसानथ वाजबत की ट्रेνिंग दे रहे हैं और ट्रेनिंग अभी cah लुए और इंशाला इसका फिर आगे का ट्रेनिंग हमारा जो होगा यह सनीचर के दिन नूर मजजित में है जामा मजजित को 15 तारिक को जामाजित में भी है और इंशाला हम सब के लिए दूआ करेंगे कि आप सब हज का इरादा करें अल्ला ताला सब को हज करा है क्योंकि एक बहुत ही पाक मुकदस जमीन है मक्का मदिना जो इसलाम का हमारा लैंड मार्क है तो अल्ला हम सब को वहां तक पहुंचा है हम भी इंशाला हज पे जा रहे हैं तो शुरू हो जाएगी 25 तारिक से इंशाला यहां के फ्लैट राची से शुरू हो जाएगा राच्ट मौमद इंशाब दिन नाम हो हमारा जवान नगर रोड नॉम्बर नौ अन्वार मजिद के सेक्रेटरी भी है इंशाला हमारे लिए भी दूआ कीजिए और सारी उम्मत के लिए आप सब दूआ कीजिए इंशाला